Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs of 18th of September 2024. तो गाइस आज है तारीख 18 सितंबर 2024 और है वेडनेसडे। आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम यहाँ पर डिटेल से डिस्कस करेंगे। ये वीडियो upsc और स्टेट पीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो चलो शुभारंभ करते हैं। बट आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, इस लेक्चर में हम केवल इंडियन एक्सप्रेस ही नहीं, उसके साथ साथ जितने भी इंपॉर्टेंट सोर्सेस है, चाहे वो पीआईबी हो, डाउन टू अर्थ हो, लाइवमेंट हो, सभी के न्यूज़ आर्टिकल्स को प्रॉपर बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन के साथ में कवर करते हैं। इस लेक्चर का एंड बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको मिस मत करना, क्योंकि वीडियो के लास्ट में आपका एक प्रॉपर टेस्ट होगा। पूरे लेक्चर को कंसंट्रेशन के साथ में सुनोगे, जिससे आपका ब्रेन पावर इंप्रूव होगा, याद रखने की क्षमता बढ़ेगी लास्ट में, क्योंकि वो सब चीज़ें आपको याद रखकर, ध्यान रखकर वो क्वेश्चन सॉल्व कर रहे होंगे। जो भी आपका स्कोर आएगा उसको नीचे कमेंट सेक्शन में लिखना। साथ ही साथ में आपका रिवीजन होता चले जाएगा, क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर रहे होंगे तो एग्जाम में जब आप बैठोगे तो आपको लगेगा यार ये काम तो मैं डेली कर रहा हूँ, डेली क्वेश्चन लगा रहा हूँ। तो वहां पे दोस्तों आपके पास में एक प्लस पॉइंट होगा बाकी सारे एस्पिरेंट्स के कंपैरिजन में, क्योंकि जो ये प्रीलिम्स की प्रैक्टिस होती है या एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं, इसको आप फर्स्ट डे से ही प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो आपको अच्छा मौका मिल रहा है यहाँ पे। उस चीज़ को दोस्तों प्रॉपर तरीके से यूटिलाइज कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठाइए, क्योंकि ये सब चीज़ें फ्री में अवेलेबल हैं। कई सारी जगह पर यही कंटेंट आपको पेड में मिलने लगता है, वहाँ पे आपको पैसा दे के इस प्रकार की टेस्ट सीरीज वगैरह अटेम्प्ट करनी पड़ती है, आपने देखा होगा। तो इसलिए रिक्वेस्ट है कि कंटेंट बहुत ही ज़्यादा हाई क्वालिटी का है, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे आपको प्रोवाइड करवाई जाती हैं दोनों ही लेक्चर में। रोज़ शाम को साढ़े आठ बजे आपको ये वाला वीडियो मिलेगा करंट अफेयर का, और मॉर्निंग में साढ़े सात से आठ के बीच में आपको The Hindu Newspaper का वीडियो मिल जाएगा। तो दोनों ही वीडियो से आपके Current Affairs का एक होलिस्टिक कवरेज हो जाता है। तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर आपको इस लेक्चर का पीडीएफ वगैरह चाहिए तो इसके लिए टेलीग्राम पर जाइएगा, वहाँ पे जाके सर्च बॉक्स में लिखना Deepak Yadav education UPSC. As you can see guys, आपको ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। यहाँ से आप सभी लेक्चर्स के पीडीएफ को डेली बेसिस पे डाउनलोड कर पाएंगे। तो चलिए शुभारंभ करते हैं। सबसे पहले आते हैं थंबनेल वाले बहुत ही ज़्यादा रेलिवेंट टॉपिक के बारे में। GS paper number two international relations के पर्सपेक्टिव से काफ़ी रेलिवेंट है। दोस्तों हम देख पा रहे हैं रिसेंटली भारत और ईरान के जो संबंध हैं इनमें कुछ इश्यूज शुरू हो चुके हैं। आने वाले समय पर दरारें आ सकती हैं। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, पहले मैं आपको यहाँ पे ईरान के एक सुप्रीम लीडर हैं जिनका नाम है खामेनेई, ये वो व्यक्ति आपको देखने को मिलेंगे। इन्होंने एक ट्वीट कर दिया और उस ट्वीट की वजह से काफ़ी ज़्यादा बवाल मचा और उसके रेस्पॉन्स ने भारत ने भी एक ब्रूटल रिप्लाई यहाँ पे ईरान को दिया है। वो भारत ने क्या बोला है वो भी आपको मैं दिखाऊंगा, इंडिया का रिप्लाई भी। बट अभी के लिए सबसे पहले ये समझिए कि जो ईरान के सुप्रीम लीडर है ना, ये पद बहुत ऊंचा है। वहाँ के प्रेसिडेंट से भी एक ऊंचा ओहदा आपको देखने को मिलेगा खामेनेई का।
और ये 16 सितंबर को ट्वीट करके मेंशन करते हैं कि the enemies of Islam have always tried to make us indifferent. With regard to our shared identity as an Islamic Ummah, we cannot consider ourselves to be Muslims if we are oblivious to the suffering that a Muslim is enduring in Myanmar, Gaza, India or any other place. आप इस बात को समझिए, ये क्या बोलते हैं। आखिरी में मेंशन करते हैं कि हम लोग अपने आप को मुस्लिम्स कंसीडर नहीं कर सकते अगर हम जो म्यांमार, गाजा पट्टी और साथ ही साथ में भारत के अंदर मुस्लिम्स के साथ में हो रहा है, मुस्लिम्स जो सफ़र कर रहे हैं, अगर उसको इग्नोर करेंगे तो, या उसको भूल रहे हैं तो। तो दोस्तों यहाँ पे आप सोच रहे होंगे इसमें क्या है, लिख दिया इन्होंने। अब समझिए दोस्तों, म्यांमार में सिचुएशन गंभीर है, ये हम सबको पता है। अभी के समय पर डेमोक्रेसी कुछ भी नहीं है, मिलिट्री रूल है, उससे पहले रोहिंग्या क्राइसिस देखने को मिला, तो म्यांमार सिचुएशन गंभीर है, सभी को पता है उसके बारे में। गाजा पट्टी पे हालात अगेन सभी को पता है, चालीस हज़ार के आसपास लोगों की मृत्यु हो चुकी है गाजा पट्टी में। लेकिन आप म्यांमार और गाजा पट्टी में जो कंडीशंस हैं, क्या उन कंडीशंस को इंडिया के अंदर या इंडिया की कंडीशन से कंपैरिजन करेंगे? यहाँ पे इंडिया का कंपैरिजन करना बिल्कुल भी सही नहीं था जिस तरीके से यहाँ पर ये ईरान के सुप्रीम लीडर ने किया है। सीधा इन्होंने डायरेक्टली इंडिया का नाम मेंशन यहाँ पे कर दिया। तो दोस्तों यहाँ पर इसका एक रिप्लाई तो मिलना ही था, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है ये चीज़ें बहुत बुरा इंपैक्ट डालेंगी रिलेशंस के ऊपर। हमें अभी के लिए ऐसा नहीं है कि भारी इंपैक्ट पड़ जाएगा। ओवरऑल देखेंगे तो भारत और ईरान के संबंध बहुत अच्छे हैं। चाबहार पोर्ट को लेकर एग्रीमेंट किया हमने, अभी देख पाओगे टूरिज्म को लेकर एग्रीमेंट किया, और उसी दिन पर यहाँ पर ये सीधा सुप्रीम लीडर के साइड से स्टेटमेंट आ गया। क्योंकि प्रॉब्लम यह है, क्या आप ये देख पा रहे हो गाजा पट्टी में जो हो रहा है वो चीज़ें क्या इंडिया में हो रही हैं? गाजा की सिचुएशन को आप यहाँ पर इंडिया से कंपेयर कर रहे हैं, ये चीज़ यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा गलत है। उसके खिलाफ में एक ग्रुप बनाने की कोशिश कर रहे हैं, ये कह रहे हैं कि यहाँ पे उसके खिलाफ में एक इस्लामिक कंट्री का पूरा यहाँ पर ग्रुप इकट्ठा हो जाए, है ना, जो कि यहाँ पर ईरान को इस मामले में सपोर्ट करें। लेकिन ऑब्वियस ही बात है, क्योंकि ऐसा कुछ है नहीं जो कि हमें क्लियरली दिखाई पड़ रहा है, तो उस वजह से जो हमारे मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर है इनका रिप्लाई आना ही था। और इंपॉर्टेंट चीज़ यह है कि कुछ ही घंटों के अंदर अंदर ये रिप्लाई आ गया दोस्तों। ये आप देख पाएंगे वहाँ का सीधा ट्वीट है, इंस्टाग्राम पे भी इन्होंने शेयर कर रखा है, और इन्होंने ये बोला है कि statement on unacceptable comments made by the supreme leader of Iran. हमारी एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्ट्री ने ये भी बोल दिया है कि देखिए हम आपके कमेंट को पूरी तरह से इग्नोर करते हैं। देखिए आपने जो ये कमेंट किया है भारत के अंदर माइनॉरिटीज़ को लेकर, ये आपका कमेंट मिस इन्फॉर्म्ड है। आप यहाँ पर मिस इन्फॉर्म्ड देखने को मिलेंगे, ये आपका कमेंट में प्रॉपर तरीके से इंफॉर्मेशन नहीं है। मतलब आप कोई सोर्स तो बताओ, कोई चीज़ तो बताओ कि भाई आप गाजा और म्यांमार की सिचुएशन को भारत से कंपेयर कर रहे हैं। तो जो भी आपने बात बोली है ये अनएक्सेप्टेबल है, ये इंडिया ने क्लियरली मेंशन किया।
कंट्रीज जो है यहाँ पर ये कमेंट कर रही है माइनॉरिटीज़ को लेकर, तो उनको यहाँ पर भारत ने ये बोला है are advised to look at their own records. आप पहले अपने आप को देखिए, किसी दूसरे कंट्री को ऑब्जर्व करने से पहले आपके यहाँ पर क्या हो रहा है, जो कि इंडिया की साइड से ये बात सही बोली गई। अगर आप देखेंगे इसको ज़्यादा डिटेल से मेंशन नहीं किया, हो सकता था इंडिया और ज़्यादा खतरनाक रिप्लाई दे देता इसके आगे और कई सारी चीज़ों को मेंशन करेंगे। आपने देखा ईरान के अंदर महसा अमीनी का केस निकल कर आया आज से दो साल पहले, जो यहाँ पर पूरा इशू क्रिएट हुआ था, दुनिया भर में यहाँ पे चर्चाएं लगातार हो रही थी क्योंकि उन्होंने हेड स्कार्फ सही से नहीं पहना था, उसकी वजह से यहाँ पर ये पूरा इशू क्रिएट हुआ, कितना प्रोटेस्ट हुआ, कितना बवाल हुआ। ऐसे बहुत सारे इशूज़ यहाँ पर रिसेंटली हुए हैं। इंडिया की साइड से भी फिर कई सारे लोगों ने यहाँ पे कमेंट्स करने स्टार्ट कर दिए अलग अलग जगह पर, तो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर इस तरीके से जो मामला है वो आज के समय पर चल रहा है। लेकिन एक बात और समझिए दोस्तों, अभी रिसेंटली यहाँ पर ईरान के जो पहले वाले प्रेसिडेंट हुआ करते थे इब्राहिम रईसी, इनकी डेथ हो गई थी, है ना। तो उस डेथ में आप देख पाएंगे जो हमारे वाइस प्रेसिडेंट है वो तेहरान पहुंचे, भारत ने अपनी सॉलिडेरिटी को दिखाया ईरान के साथ में, है ना, ये सब कुछ नजर आएगा। ये रहे इब्राहिम रईसी। और इब्राहिम रईसी ऑब्वियसली बात है, अगर आप पिछले कुछ समय पर इंडिया और ईरान के रिलेशंस को अच्छे से एनालाइज कर रहे हैं, जो मैं आपको लगातार पढ़ा भी रहा हूँ, जो हर एक अपडेट होती है सभी मैं आपको पढ़ाता हूँ The Hindu के वीडियो में, तो उसमें मैंने अभी तक आपको ऐसा कुछ नहीं दिखाया कि इब्राहिम रईसी ने कुछ कोई बात ऐसा या कोई स्टेटमेंट हो जो इंडिया के अगेंस्ट में मेंशन कर दिया हो। तो अभी के समय पर इब्राहिम रईसी नहीं है फिलहाल इस दुनिया में, लेकिन यहाँ पे उनके पीछे इस तरीके से जो स्टेटमेंट है यहाँ पे ईरान के सुप्रीम लीडर का, वो इस तरीके से निकल कर आता है, जो कि कहीं ना कहीं एक आने वाले समय पर कंसर्न पैदा कर सकता है। प्रॉब्लम यह है कि देखो अभी तो सब चीज़ ठीक है, लेकिन ऐसा नहीं है कि आगे ठीक रहेगा। कुछ और अगर इनके स्टेटमेंट्स आते हैं तो रिलेशंस के अंदर में यहीं से विवाद या दरारें शुरू हो जाती हैं और आगे यहाँ पर इसका भुगतान दोनों ही देशों को देखना पड़ेगा, क्योंकि आज ईरान हमारे लिए भी इंपॉर्टेंट है और हम ईरान के लिए इंपॉर्टेंट है। अगर आप दोनों के रिलेशंस को अच्छे से देखते हैं। अच्छा, मैं बहुत देर से दोनों के रिलेशंस के बारे में बात कर रहा हूँ, तो आखिरकार क्या है दोनों के रिलेशन में इतना ज़्यादा खास जिसकी हम इतनी चर्चाएं कर रहे हैं, चलिए ये जान लेते हैं। दोस्तों, ईरान भारत के लिए एक पड़ोसी देश है और एक समय पर, जैसे अगर हम बात करेंगे उन्नीस सौ सैंतालीस की, देश आज़ाद हुआ, देश का बंटवारा हुआ, दो भाग बढ़ गए, पाकिस्तान और इंडिया। और अगर यहाँ पर ये दो भाग उससे पहले यानी नाइनटीन फोर्टी सेवन से पहले देखेंगे तो वो सब एक ही था। तो कहने का मतलब है इंडिया डायरेक्ट एक बाउंड्री शेयर करता था ईरान के साथ में पहले, क्योंकि ये पाकिस्तान ही तो ईरान के साथ में बाउंड्री को शेयर करता है ना। पहले ये भारत का ही हिस्सा था, बाद में ही तो बंटवारा हुआ। हमारा पड़ोसी देश है ईरान, ये रहा भारत, ये रहा पाकिस्तान, पाकिस्तान के पीछे है ईरान।
है ना। ये लोकेशन आपको क्लियर हो गई। अब लोकेशन के साथ साथ दोस्तों यहाँ पे अगर आप देख पाएंगे ये कनेक्टिविटी बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं आपको एक मैप दिखाता हूँ, ये वाला देखिए। ऊपर अगर आप देख पाएंगे कुछ कंट्रीज हैं, तुर्कमेनिस्तान है, है ना, उसके अलावा ताजिकिस्तान है, कजाकिस्तान है, किर्गिस्तान है, ऐसे यहाँ पर कुछ पांच कंट्रीज आपको नजर आएंगी जो हमारी सेंट्रल एशियन कंट्रीज कहलाती हैं। और ये सेंट्रल एशियन कंट्रीज हमारे देश के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हैं। इनके साथ में व्यापार करना, क्योंकि इन सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ के अंदर में ढेर सारा नेचुरल रिसोर्सेस पाया जाता है। तो भारत यहाँ पे इन देशों के साथ में कैसे व्यापार करेगा? व्यापार करने के लिए एक रास्ता तो होना चाहिए ना, जिससे कनेक्टिविटी बनेगी। तो इंडिया की कनेक्टिविटी ऊपर वाले हिस्से में बनी नहीं पाती, क्योंकि यहाँ पे बीच में पाकिस्तान आ जाता है। कहोगे अफगानिस्तान भी तो बॉर्डर शेयर करता है ना, इस वाले रास्ते से हम लोग यहाँ पे व्यापार कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पे आपको पता होगा ये particular region Pakistan occupied Kashmir वाला हिस्सा है, जिसको इलीगल तरीके से पाकिस्तान ने कब्जा रखा है, बट टेरिटरी ये हमारी ही है। इधर यहाँ पे अक्साई चीन वाला रीजन है जिसको चाइना ने कब्जा रखा है। लेकिन यहाँ पे अगर आप देख पाएंगे तो इस रास्ते में हमें अगर सेंट्रल एशिया के साथ में भारत को जोड़ना हो और सेंट्रल एशिया की ही सहायता से ऊपर हम रशिया से जोड़ पाते हैं अपने आप को, रशिया के साथ व्यापार कर पाते हैं, तो इन सब केसेस में भारत को रशिया तक जोड़ने के लिए ईरान हमारी सहायता करता है। कैसे? ईरान में हम लोगों ने एक पोर्ट बनाया है जिसका नाम है चाबहार पोर्ट, जिसको लेकर अभी रिसेंटली 10 साल का अग्रीमेंट भी हुआ है, आपको पता होगा। तो इसी साल अभी कुछ महीने में लेटेस्ट अग्रीमेंट्स हुए और उसके बाद ऐसा स्टेटमेंट आना ऑब्वियस सी बात है, ये शॉकिंग रहेगा दोनों ही कंट्रीज के लिए। तो दोस्तों यहाँ पे ये 10 साल का जो ये अग्रीमेंट हुआ, इसमें यहाँ पर इंडिया को एक्सेस मिल चुका है चाबहार पोर्ट का। तो कहने का मतलब है अगर हमें सेंट्रल एशियन कंट्रीज से व्यापार करना हो या रशिया तक व्यापार पहुंचाना हो तो हम क्या कर सकते हैं, सीधा मुंबई से जहाज़ के माध्यम से सामान भेज देंगे चाबहार पोर्ट तक। इस बंदरगाह से रेलवे लाइन बनाई जाएगी और रेलवे लाइन ऊपर चली जाएगी अफगानिस्तान में। अफगानिस्तान से ऊपर सीधा यहाँ पे इन पांचों सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ के पांच पहुंच गए, उससे ऊपर जितने भी कंट्रीज़ है वहाँ पे हमको एक्सेस मिल जाता है। तो ये है ईरान का इंपॉर्टेंस। और ये पोर्ट हमारे लिए ज़रूरी भी है दोस्तों, क्योंकि इसके बगल में आपको पाकिस्तान दिख रहा होगा। पाकिस्तान में एक पोर्ट आपको नजर आएगा, ग्वादर पोर्ट। अब ये वाला पोर्ट जो है ग्वादर पोर्ट, ये चाइना ने बनाया है, ये चाइना के हाथ में है। और चाइना ने यहाँ पे पाकिस्तान को ग्वादर पोर्ट के रास्ते जोड़ रखा है। इसके बीच में ऐसा एक कॉरिडोर बनाया है और वो कॉरिडोर हमारे चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर वाला, यानी कि पीओके वाले रीजन में से ये कॉरिडोर गुजरता है, जिसको सीपैक बोलते हैं। तो इस समय पर ग्वादर पोर्ट को एक चेक देने के लिए हमारे पास भी यहाँ पे एक्सेस होना चाहिए। तो चाबहार पोर्ट हमारे लिए इसलिए भी काफ़ी ज़्यादा रेलिवेंट आपको नजर आएगा। समझ गए, ये है चाबहार पोर्ट का इंपॉर्टेंस। लेकिन करंट समय पर जो रिलेशंस जैसे देखने को मिल रहे हैं उसमें यहाँ पे प्रॉब्लम्स क्रिएट हो सकती हैं। जैसे मैं आपको बता रहा था, अगर सीधा भारत को रशिया से जोड़ना हो तो इसमें ईरान एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा।
ये ईरान की इंपॉर्टेंस है, इस बात को ध्यान में रखिएगा। बाकी यहाँ पर दोस्तों चाबहार पोर्ट और भी प्रकार के जो सपोर्ट्स है वो यहाँ पर प्रोवाइड करवाता है। ईरान बहुत सारा कच्चा तेल हमको बेचता था, बट ईरान के जो संबंध हैं वो अमेरिका के साथ में काफ़ी बिगड़ गए, जिस वजह से हमें अपना व्यापार बंद करना पड़ा। और भी कई सारे इश्यूज जो है रिसेंटली डेवलप हुए, समझ गए। तो इस बात को ध्यान रखिएगा। जो भी अपडेट्स आएंगे वो सब यहाँ पे वीडियोस में इंक्लूड कर दिए जाएंगे, तो उसकी टेंशन ना लीजिए। चलिए आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। अगले आर्टिकल में बात हो रही है गल्फ ऑफ मैक्सिको के बारे में, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक। अब दोस्तों ये रिसेंटली काफ़ी ज़्यादा खबरों में कवर किया गया है। खबरों में क्यों कवर किया गया है? बताया जा रहा है कि लगभग 42% के आसपास जो कच्चे तेल का प्रोडक्शन होता है और 53% के आसपास नेचुरल गैस का जो प्रोडक्शन है वो इसी गल्फ ऑफ मैक्सिको में यहाँ पर हो रहा था, बट रिसेंटली उसको बंद कर दिया गया। बंद इसलिए कर दिया गया क्योंकि यहाँ पे एक साइक्लोन आया है। जैसे भारत में साइक्लोन आता है चक्रवात बोलते हैं, लेकिन उधर अमेरिका की साइड में अगर कोई ऐसा साइक्लोन आता है तो उसको हरिकेन बोलते हैं। तो एक हरिकेन आया फ्रैंकाइन, जिसकी वजह से इन सब चीज़ों को बंद करना पड़ा। इस वजह से जो ये पर्टिकुलर लोकेशन है गल्फ ऑफ मैक्सिको, ये चर्चाओं में है। मैंने आपको बोला था The Hindu के वीडियो में कि गल्फ ऑफ मैक्सिको को अच्छे से देख लेना। आज मैं आपको बताता हूं कि मैप को एग्जैक्टली देखा कैसे जाता है, तो ये भी चीज़ों को सीखते हुए चलना। ये टॉपिक आपका प्लेसेस इन न्यूज़ के कॉन्सेप्ट पर लिंक हो पाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे गल्फ ऑफ मैक्सिको एक partially landlocked body of water है। ये कहाँ पर है, चलिए मैं आपको मैप दिखाता हूँ। पहले आप इस वर्ल्ड मैप पे नज़र डालिए। वर्ल्ड मैप से आप चीज़ों को कंपेयर करेंगे ना बार बार, तो आपकी आदत हो जाएगी, एक मतलब चीज़ें आप आराम से दिमाग को बैठ जाएगा कि हाँ ये पर्टिकुलर लोकेशन यहाँ पर है। तो दोस्तों ये इंडिया है, इंडिया से चलना है हमें वेस्टर्न साइड पे। आपका वेस्ट एशियन एरिया, वेस्ट एशिया आ गया, अफ्रीका हो गया। इधर यहाँ पे आप देख पाएंगे तो ये जो ऊपर वाला पोर्शन है ये आपका अमेरिका हो गया है ना, जिसको हम लोग ऊपर नॉर्थ अमेरिका ही बोल देते हैं। ये आपका नीचे जो है साउथ अमेरिका हो गया, बीच में जो हिस्सा है ये आपका सेंट्रल अमेरिका हो गया है ना। आपको पता होगा अमेरिका एक बड़ी बाउंड्री को शेयर करता है मैक्सिको के साथ में, है ना। कनाडा के साथ में तो सबसे बड़ी बाउंड्री शेयर होती है, लेकिन उसके साथ साथ अमेरिका और मैक्सिको की भी एक बड़ी बाउंड्री लगती है। तो ये जो मैक्सिको देश आपको दिख रहा है, इसके बगल में ऐसे सी बना हुआ है, नहीं बना हुआ है? ये सी आप जो देख पा रहे हैं ना, इसी रीजन को मैं जूम कर रहा हूँ, जरा ये वाला फोटो देखिए। तो ये वो सी दोस्तों आपको देखने को मिलेगा। एक बार फिर से बैक में जाते हैं, ये वाला पोर्शन जो है ना, इसी पोर्शन को मैं जूम कर रहा हूँ, मैक्सिको, यूएस, और ये जो सी वाला पोर्शन है यही है हमारा गल्फ। ऊपर आपको अमेरिका देखने को मिलेगा, ये रहा यूएस, यूएस के स्टेट्स हैं टेक्सास, लुइसियाना, फ्लोरिडा। नीचे आपको देखने को मिल जाएगा मैक्सिको, ये इनकी बाउंड्रीज हैं। ये रहा आपका गल्फ ऑफ मैक्सिको। गल्फ क्या होता है? एक ऐसा पर्टिकुलर रीजन जहाँ पे ऐसा शेप आ रहा हो, उसमें पानी हो, तो इसको हम लोग बोलते हैं गल्फ। ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे गल्फ को अच्छे से एनालाइज कीजिए। देखिए इस फोटो में आपको बहुत कुछ क्लियर होगा। ये जो गल्फ ऑफ मैक्सिको है ना, यहाँ पे पानी भरा हुआ है।
ठीक है, और यहाँ पे दो चैनल्स नजर आएंगे। पहली चीज़ ये देखिए, गल्फ ऑफ मैक्सिको में ये जो पर्टिकुलर लैंड एरिया है इसको बोलते हैं हम युकाटन पेनिनसुला। सर ये पेनिनसुला क्या होता है? पेनिनसुला वो ज़मीन का हिस्सा होता है जो तीन जगह से पानी से घिरा हुआ हो। तो ये पेनिनसुला आपके तीन जगह से पानी से घिरा हुआ है या नहीं घिरा हुआ है, है ना? तो ये दोस्तों युकाटन पेनिनसुला हो गया। इधर यहाँ पे एक देश है क्यूबा। क्यूबा के ऊपर दोस्तों ये यूएस का आपको नजर आएगा फ्लोरिडा। ठीक है, अब दोस्तों ये है गल्फ ऑफ मैक्सिको, क्योंकि बगल में मैक्सिको देश है तो इसके देश के नाम के ऊपर में गल्फ ऑफ मैक्सिको रख दिया गया। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे ना पानी अंदर बाहर होता रहता है। कहने का मतलब है गल्फ ऑफ मैक्सिको का जो पानी है इधर कैरेबियन सी में भी आता है और ऊपर एटलांटिक ओशन तक भी जाता है। ऊपर आपको एटलांटिक ओशन दिख रहा होगा। होता यह है इधर से ये पानी जाता है कैरेबियन सी से और युकाटन चैनल आपको नजर आ रहा होगा। तो ध्यान रखिए युकाटन पेनिनसुला और क्यूबा के बीच का जो हिस्सा है इसको बोलते हैं युकाटन चैनल। यहां से पानी अंदर गया, इस तरीके से घूमता फिरता इस वाले रास्ते से निकलता है। ये वाला रास्ता क्या कहलाता है? इसको हम बोलते हैं स्ट्रेट ऑफ फ्लोरिडा, क्योंकि यहाँ पर एक पर्टिकुलर स्टेट है यूएस का फ्लोरिडा, नीचे है क्यूबा। तो फ्लोरिडा क्यूबा के बीच में एक स्ट्रेट आता है, तो ये पानी ऐसे घूमता हुआ घूमकर सीधा इस स्ट्रेट से बाहर को निकलकर ऊपर एटलांटिक ओशन में निकल जाता है। ठीक है, तो यहीं पर युकाटन चैनल भी है आपका, स्ट्रेट ऑफ फ्लोरिडा भी है। ठीक है, ये आपका गल्फ ऑफ मैक्सिको के आसपास के रीजन है, ये मैंने आपको बता दिया, ये लोकेशंस क्लियरली आपको दिख रही होंगी। ध्यान रखिए गल्फ ऑफ मैक्सिको जो है ये आज के समय पर एक one of the largest and oldest water body है जो हमारे पृथ्वी पर प्रेजेंट है। ये गल्फ ऑफ मैक्सिको कब बना था? लगभग लेट ट्रायसिक पीरियड में, आज से 300 मिलियन साल पहले की ये बात है। समझ गए? चलिए आगे समझिए इस बात को। अब दोस्तों कई बार इस गल्फ ऑफ मैक्सिको को हम मेडिटेरेनियन ऑफ द अमेरिकाज बोल देते हैं। ये पर्टिकुलर रीजन काफ़ी बड़ा है, इसमें काफ़ी ज़्यादा गहरा पानी भी है और इस गल्फ ऑफ मैक्सिको का जो कॉन्टिनेंटल शेल्फ है, दोस्तों सुनिएगा, कॉन्टिनेंटल शेल्फ वो भी बहुत गहरा है। कॉन्टिनेंटल शेल्फ क्या होता है? जो किनारे होता है तट के। देखिए समुद्र को अगर आप एनालाइज करते हैं तो मान लीजिए ये आपका हिस्सा है, ये आपका बीच हो गया, ये मान लो एक बीच है, है ना, इधर से समुद्र स्टार्ट है, जहां से समुद्र स्टार्ट होता है शुरुआत वाले तौर पर यहाँ पे क्या होता है, ये आपका कॉन्टिनेंटल शेल्फ होता है। और गहराई में जाओगे कॉन्टिनेंटल स्लोप आ जाएगा, और गहराई में कॉन्टिनेंटल राइज आ जाएगा, फिर उसके बाद और 6000 मीटर की गहराई में दोस्तों एबिसल प्लेन आ जाएगा, फिर लास्ट में यहाँ पर और गहराई देखोगे समुद्र की बिल्कुल एकदम डीपेस्ट पॉइंट, वो आपका ओशियानिक ट्रेंच कहलाता है। बीच में वॉल्केनिक आइलैंड्स भी होते हैं, ऐसे सबमरीन रिजेस भी यहाँ पर बनी हुई होती हैं। तो दोस्तों यहाँ पे बात हो रही है कॉन्टिनेंटल शेल्फ की। तो गल्फ ऑफ मैक्सिको का जो ये तट के किनारे वाला हिस्सा है ना, यहीं पर बहुत सारे जो गैसेस हैं, ऑयल वगैरह है, वो भी यहाँ पर पाया जाता है, उनको एक्सप्लोर किया जाता है, ध्यान रखिएगा इसके बारे में।
अब इस गल्फ ऑफ मैक्सिको के आसपास का टेम्परेचर कैसा रहता है? क्योंकि ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के पास में है, ऊपर इक्वेटर है, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन, ये तीनों चीज़ आपको लाइन से नजर आएंगी। तो यहाँ का क्लाइमेट थोड़ा सा गर्म रहता है, ट्रॉपिकल वाले रेंज में ही आता है। इस वजह से यहाँ पे हरिकेन्स वगैरह आते रहते हैं। अभी हरिकेन की वजह से ही ये पूरा न्यूज़ का डिस्कशन हो रहा है। टॉर्नेडोज आते रहते हैं, थंडर स्टॉर्म्स आते रहते हैं। यहाँ का जो पानी है, जैसे मैंने आपको बताया कि यूकाटन चैनल से अंदर आता है और यहाँ पे जो इसका आ, कह सकते हैं करंट फ्लो है वो काफ़ी तेज़ हो जाता है और उसके बाद में ये दूसरे रास्ते फ्लोरिडा स्ट्रेट से होता हुआ ऊपर अटलांटिक ओशन में गुजरता आता है। वही जो अभी हमने समझा कि भाई कैरिबियन सी से पानी एंटर किया, गल्फ ऑफ मैक्सिको में घूम के सीधा ऊपर अटलांटिक ओशन में निकल गया। एक बात और ध्यान रखिए, इस गल्फ ऑफ मैक्सिको में दो इंपॉर्टेंट नदियां आकर गिरती हैं। एक नदी है मिसिसिपी और दूसरी है रियो ग्रैंडे। अब इन दोनों को मैप में अगर देखना है तो दोस्तों यहाँ पर इस पर्टिकुलर मैप को देखिए, ये मिसिसिपी रिवर ये आपको देखने को मिल जाएगी जो ऊपर आ रही है लुइजियाना से, इस तरीके से आ रही है नदी और आकर इसी गल्फ ऑफ मैक्सिको में गिर जाती है, नहीं गिर जाती है, खाली हो रही है यहीं पर, है ना। फिर उसके बाद दूसरी नदी को देखिए, मिसिसिपी तो हमने ये देख लिया, ये यूएस की नदी है, आ रही है और गल्फ ऑफ मैक्सिको में गिर गई। रियो डे ग्रैंडे दोस्तों यहाँ पर ये वाली नदी आपको देखने को मिलेगी, इस तरीके से आती है और ये भी आकर आपके गल्फ ऑफ मैक्सिको में गिर जाती है। तो क्वेश्चन बन सकता है, ये दो नदियाँ कौन सी गल्फ में गिरती हैं या गल्फ ऑफ मैक्सिको की दो मेजर नदियाँ कौन सी हैं, तो दोनों के नाम ज़रूर ध्यान रखिएगा, ये मैंने आपको बता दिया। उसके अलावा गल्फ ऑफ मैक्सिको में बहुत सारे पेट्रोलियम और नेचुरल गैस के डिपॉजिट्स प्रेजेंट है, ये हम डिस्कस कर ही चुके हैं। मज़ा आ गया। इस तरीके से यहाँ पर प्लेस को हम लोग पढ़ना पढ़ते हैं और पढ़ना भी चाहिए, एग्जाम में ऐसे ही क्वेश्चंस यहाँ से बनते हैं। चलिए अगले टॉपिक पर आते हैं, लेकिन आगे बढ़ने से पहले दोस्तों वीडियो पे लाइक का बटन है उसको प्रेस कर दो, काफ़ी मेहनत लगती है वीडियोस को क्रिएट करने में। उसके अलावा चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, छः लाख सब्सक्राइबर का टारगेट है जिसको आप लोग अचीव करवा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों दूसरे न्यूज़ आर्टिकल में यहाँ पे जो ट्राइब्स चर्चाओं में रहती हैं या खबरों में रहती हैं उनको पढ़ना ज़रूरी होता है। कई क्वेश्चन बन चुके हैं। इरुला ट्राइब चर्चा में दोस्तों, इवन इरुला ट्राइब को लेकर भी upsc एक पर्टिकुलर क्वेश्चन पूछ चुका है। अब ये देखो हमारा दूसरा न्यूज़ आर्टिकल, वैसे तो तीसरा है, ईरान वाले आर्टिकल को मिला दें तो इरुला ट्राइब चर्चाओं में क्यों आया है, चलिए मैं आपको ये बता देता हूँ। पहले खबर जानते हैं। देखो इरुला ट्राइब को हम स्नेक कैचर्स भी बोलते हैं, ये सांप को बहुत आराम से पकड़ लेते हैं, लंबे समय से ये काम कर रहे होते हैं, है ना। इन्हीं का यहाँ पर एक इंडस्ट्रियल कोऑपरेटिव सोसाइटी भी होता है और वो जो कोऑपरेटिव सोसाइटी है यहाँ पे इरुला ट्राइबल्स ही काम करते हैं। ये पर्टिकुलर सोसाइटी चेन्नई के अंदर में आज के समय पर लोकेटेड है। तो इसमें कई सारे इश्यूज आ रहे हैं जिस वजह से इरुला ट्राइब की कम्युनिटी चर्चाओं में है। अब देखिए एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से आपसे क्या क्या पूछा जा सकता है। जो इरुला है ये भारत की बहुत ही ज़्यादा पुरानी इंडिजिनस कम्युनिटी है जो भारत से ही बिलोंग करती है। ये ट्राइबल कम्युनिटी पीवीटीजी है, यानी पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप, एक ऐसा ट्राइबल ग्रुप है जो बहुत ही ज़्यादा खतरे में है, इनकी पॉपुलेशन लगातार कम होती ही चली जा रही है।
है ना। ये आज के समय पर कहाँ पे रहते हैं? तो प्राइमरीली साउथ इंडिया के अंदर तीन स्टेट्स में ये प्रेजेंटली आज के समय पर रह रहे हैं। तो तमिलनाडु एक स्टेट हो गया, दूसरा केरला हो गया और तीसरा कर्नाटका हो गया। इन तीनों राज्यों के कई सारे हिस्सों में इरुला ट्राइब की कम्युनिटी आज के समय पर रहती हैं। इनकी भाषा की बात करेंगे तो इनकी भाषा है इरुला, जो कि तमिल और कन्नड़ा से काफ़ी ज़्यादा रिलेटेड भी है, समझ गए। बाकी रिलीजियस बिलीफ की बात करेंगे तो इनके कोई यहाँ पर ऐसे डिफिनिट गॉड नहीं है जिसको यहाँ पर ये पूछते हो, बट मेन यहाँ पर देवी देवता होते हैं। एक वर्जिन गॉडेस हैं जिनको यहाँ पर ये बोलते हैं कन्यम्मा, ठीक है, जो कि कोबरा के साथ में डीपली एसोसिएटेड हैं, तो उन्हीं को ज़्यादातर ये पूजते हैं, उन्हीं को ये मानते हैं। जो इरुला कम्युनिटी के घर होते हैं, अगर आप इन घर को देखोगे तो छोटे से एरिया में आसपास में बहुत सारे ये लोग घर बना लेते हैं, इकट्ठे कर लेते हैं, सेटलमेंट छोटे छोटे जिसको बोलते हैं, उसी में साथ में रहते हैं, है ना। कई बार यहाँ पे पहाड़ों पर जो एकदम गहरी, मतलब कह सकते हैं होता ना, एकदम खाई सी जो होती है, उसके आसपास यहाँ पे इनके घर होते हैं, आसपास गार्डन्स होते हैं, प्लांटेशंस होते हैं, ये सब कुछ आपको नजर आएंगे। बताया जा सकता है कि ट्रेडिशनली यहाँ पर जो इरुला ट्राइब की कम्युनिटी है ना, ये स्किल्ड हंटर्स थे, बहुत शातिर तरीके से शिकार करते थे, है ना। उसके अलावा शहद वगैरह इकट्ठा करते थे और अभी भी वो काम कर रहे हैं बहुत सारे लोग। फॉरेस्ट के ऊपर ज़्यादातर डिपेंडेंट रहते हैं, फॉरेस्ट से जो मिल रहा है उसी से यहाँ पर इनका जीवन चल रहा होता है। और जो हर्बल मेडिसिन होती है उसमें काफ़ी एक्सपर्ट होते हैं। इनकी जो नॉलेज है ना सांपों को लेकर, वो अल्टीमेट है, बहुत ही ज़्यादा अलग लेवल पर नॉलेज है दोस्तों इनको। और इस वजह से यहाँ पर माना जाता है कि सांप के जहर को लेकर ये लेजेंडरी पीपल हैं। आज यहाँ पर सांप के जहर का जो काट निकला है, यानी कि सांप के जहर से बचा बचाया जाने के लिए आपको सांप के जहर से ही बनाई हुई यहाँ पर एक एंटीवेनम दी जाती है, तो उसमें भी यहाँ पर ये अहम रोल प्ले करते हैं बताया जाता है। आज के समय पर लगभग 80% जो जहर होता है, जिससे हम सांप के जहर को काट सकते हैं, क्योंकि सांप के जहर को जहर ही काटता है, तो इस प्रकार के 80% वीनम की पूर्ति दोस्तों यही इरुला ट्राइब की कम्युनिटी करती है। ये अपनी नॉलेज, अपने स्किल्स का इस्तेमाल करके सांपों को पकड़ते हैं, उनका जहर निकालते हैं और उनको यहाँ पर बिना कोई नुकसान पहुँचाए और उनको छोड़ देते हैं। जहर निकालने के बाद में अपने एरिया में, अपने जंगल में छोड़ देते हैं और फिर उस जहर से यहाँ पे लोगों को या लोगों की जान बचाने के लिए दवाइयाँ बनाई जाती हैं, है ना, क्योंकि सांप के जहर को सांप का जहर ही काट सकता है। तो ये यहाँ पर इनका इंपॉर्टेंस है इरुला ट्राइबल कम्युनिटी का। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ आर्टिकल, यहाँ पे बात हो रही है रंगीन मछली ऐप के बारे में। वेरी इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन जिसको हम यहाँ पे GS paper number, sorry third article है, जीएस पेपर नंबर थ्री इकॉनमी से भी आप लिंक कर पाएंगे। बात क्या हो रही है ये सुनिए। खबर यह है कि जो हमारे union ministry for fisheries animal husbandry and dairying है, इन्होंने रंगीन मछली नाम का एक मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च कर दिया। यह एप्लीकेशन कहाँ लॉन्च किया गया है? जो हमारा आईसीएआर इंस्टीट्यूट है भुवनेश्वर के अंदर, वहाँ पे। तो इस एप्लीकेशन पे हर एक इन्फॉर्मेशन आपको मिलने वाली है, स्पेशली वो लोग जिनको दिलचस्पी है मछली को पालने में, एक्वेरियम वगैरह की जानकारी लेनी है, तो यहाँ पे उन सबको ये जानकारी मिल जाएगी।
तो बोला जा रहा है कि फिशरी जो सेक्टर है हमारा, उसकी जितनी भी ज़रूरतें हैं उस फिशरी सेक्टर को लेकर इंपॉर्टेंट नॉलेज हो गई, या एक्वेरियम की शॉप आसपास अगर कोई हो, या मछली को लेकर जो फार्मर्स होते हैं उनकी जानकारी हो, तो उनके लिए एक अहम रोल यहाँ पे प्ले करने वाला है ये एप्लीकेशन। उनको ये सभी जानकारी प्रोवाइड करवाएगा। इस मोबाइल एप्लीकेशन का नाम ही मछली ऐप रख दिया गया। इसको किसने डेवलप किया है? तो Indian Council of Agricultural Research ने इसको डेवलप किया है, ध्यान रखिए। इसमें कुछ और बॉडीज़ भी हैं जिनका प्रॉपर सपोर्ट मिला है, जैसे प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना, ऐसी इंपॉर्टेंट योजनाएं हैं जिनका प्रॉपर सपोर्ट मिला इस एप्लीकेशन को डेवलप करने में। अब दोस्तों इस मछली ऐप के फीचर्स क्या हैं? इसमें जो इन्फॉर्मेशन है वो मल्टीलिंगुअल है, ध्यान रखिए, यानी कई सारी भाषाएं हैं मछलियों की प्रजातियों को लेकर। लगभग आठ भारतीय भाषाओं का इसमें इस्तेमाल किया गया है, जहाँ पे मछलियों की स्पीशीज़ की हर एक इन्फॉर्मेशन है, जिससे फार्मर्स को अच्छे से पता चल सकेगा कि हाँ इस मछली को ऐसे पाला जा सकता है, ऐसे केयर की जाती है, ऐसे उसकी ब्रीडिंग होगी, उसका मेंटेनेंस ऐसा होगा। तो ये सब चीज़ें यहाँ पर दोस्तों इन्फॉर्मेशन आपको इस एप्लीकेशन पे मिल जाती है। उसके अलावा ये एप्लीकेशन मतलब जो हमारे एक्वेरियम का बिजनेस करते हैं, एक्वेरियम आप देखते होंगे कई सारे लोगों के घरों में भी होगा एक्वेरियम, जिसमें यहाँ पर वो फिश वगैरह पाल रहे होते हैं, तो उसके इंडस्ट्री के जो प्रोफेशनल्स हैं उनको भी काफ़ी बड़ी हेल्प मिल जाती है इस पर्टिकुलर एप्लीकेशन से, क्योंकि वो सभी जगह पे अपने आसपास के एक्वेरियम शॉप ओनर्स को आप सर्च कर पाएंगे उस एप्लीकेशन पे। ठीक है, तो इस एप्लीकेशन को किसने डेवलप किया है? ICAR, that is Indian Council of Agricultural Research, अपने आप में एक इंपॉर्टेंट बॉडी है जिसका मेन काम है एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर में एजुकेशन को बढ़ाना, उसको और ज़्यादा प्रमोट करना। ये बॉडी काम करती है Department of Agricultural Research and Education के अंदर में। जब डिपार्टमेंट पूछा जाएगा तो ये डिपार्टमेंट का नाम है, जब ये बॉडी पूछा जाएगा कौन से मंत्रालय के अंडर में काम करती है तो वह है Ministry of Agriculture and Farmers Welfare. ठीक है, तो किसी भी तरीके से क्वेश्चन आपसे बन सकते हैं। चलिए अगला आर्टिकल, बहुत ही ज़्यादा काम का आर्टिकल है ये भी। दोस्तों यहाँ पे बात हो रही है वर्ल्ड हेरिटेज साइट के बारे में। देखो हुआ क्या है, सुप्रीम कोर्ट के पास में हाल ही में एक एप्लीकेशन फाइल की गई और वहाँ पे मांग किया गया कि जो आगरा शहर है इसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट डिक्लेयर कर दिया जाए। सुप्रीम कोर्ट ने डिसमिस कर दिया कि भाई हम पूरे शहर को वर्ल्ड हेरिटेज साइट डिक्लेयर नहीं कर सकते। इस वजह से एग्जाम के लिए दोस्तों ये particular concept world heritage site का बहुत इंपॉर्टेंट हमारे लिए हो जाता है। देखिए वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स क्या होती हैं, कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट स्थल जिनका कनेक्शन हो इतिहास के साथ में, कुछ वहाँ पे मॉन्यूमेंट्स वगैरह, स्मारक वगैरह हो, जिनका कल्चरली, हिस्टोरिकली, साइंटिफिकली कोई इंपॉर्टेंस हो, है ना, कोई ऐसे एरिया जो एक नेचुरल साइट हो, तो उनको प्रोटेक्शन दी जाती है, उनकी सुरक्षा की जाती है। और उसके लिए दोस्तों एक पर्टिकुलर लिस्ट बनाई गई है जिसको बोलते हैं वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट। इस लिस्ट में उन पर्टिकुलर एरिया को डाल दिया जाता है, फिर उनको प्रॉपर प्रोटेक्शन दी जाती है। तो इस वजह से बोला जा रहा है कि आगरा को भी वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में डाल दो और लिस्ट में डालने के बाद में उसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट का टैग दे दो।
ताकि इसको प्रॉपर यहाँ पे प्रोटेक्शन मिले। आप ध्यान रखिए, किसी भी जगह को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का टैग तब मिलता है जब उसका एक ऐतिहासिक इंपॉर्टेंस हो, उसकी एक यूनिवर्सल वैल्यू हो, है ना। तो उसी वैल्यू को बरकरार रखने के लिए, उसको प्रोटेक्शन देने के लिए ये वर्ल्ड हेरिटेज साइट का टैग यहाँ पर दिया जाता है, समझ गए। और ध्यान रखिए, जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट होती हैं ये तीन प्रकार की होती हैं। एक होती है आपकी कल्चरल साइट, एक होती है नेचुरल और तीसरी होती है मिक्स्ड साइट। अब दोस्तों जो कल्चरल हेरिटेज साइट्स होती हैं वो कौन सी होती हैं? जो कि हमारे हिस्टोरिक बिल्डिंग्स हो गई, टाउन साइट्स हो गए, अलग अलग स्कल्पचर्स हो गए, मॉन्यूमेंट्स हो गए, पुराने ज़माने की पेंटिंग्स हो गई, तो वो सब यहाँ पे आपकी कल्चरल हेरिटेज कहलाते हैं। फिर आता है नेचुरल हेरिटेज। नेचुरल हेरिटेज के अंदर में नेचुरल फेनोमेनन जैसी चीज़ें होती हैं। नेचुरल हेरिटेज काफ़ी रेयर होते हैं, यूनिक होते हैं, उनकी अपने आप में बहुत ही ज़्यादा कह सकते हैं एक सुंदरता है। आप हमारे नेशनल पार्क्स वगैरह हो गए, है ना, तो इसमें यहाँ पर बहुत सारे एनिमल्स वगैरह पल रहे होते हैं, प्लांट्स की स्पीशीज़ यहाँ पर ग्रो कर रही होती हैं, तो वो सब चीज़ें यहाँ पे हमारी नेचुरल साइट्स होती हैं। फिर तीसरी प्रकार की होती है mixed heritage site. Mixed heritage site में दोस्तों नेचुरल और कल्चरल दोनों के ही फीचर्स इंक्लूडेड होते हैं, इस बात को भी ध्यान रखना। ऐसी कोई स्थल जगह है जहाँ पे कल्चरल फीचर भी है, नेचुरल फीचर भी है, दोनों मिक्स हैं, तो उसको बोलते हैं मिक्स्ड हेरिटेज साइट। अब दोस्तों आज के समय पर हम दुनिया में देखें तो जुलाई 2024 तक अगर देखा जाए तो ग्यारह बारह सौ के आसपास अप्रॉक्सली यहाँ पे इसको देखें तो 1200 के आसपास वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स है पूरे दुनिया में, जिसमें से 933 तो कल्चरल साइट्स हैं, 227 नेचुरल साइट्स हैं और 39 के आसपास मिक्स्ड साइट्स हैं। जो कि यहाँ पर ये जो 1200 कल्चरल सॉरी 1200 वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स यहाँ पे मैं बता रहा हूँ, ये लगभग 168 कंट्रीज की मिला के बता रहा हूँ। और इन देशों में सबसे ज़्यादा वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स किसके पास में है? सबसे ज़्यादा दोस्तों इटली के पास में है 59 के आसपास, चाइना के पास में 57, जर्मनी के पास में 52, फ्रांस के पास में अगेन 52, स्पेन के पास में 50, भारत के पास में 42। एक मिनट, भारत के पास में क्या 42 है या 43 है, बताइए नीचे कमेंट सेक्शन में, क्योंकि इसमें एक अपडेट हुआ है, ये जानबूझ के मैंने नहीं बदला है। तो बताइए ये सही है या गलत है? 42 भारत के पास पास में वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हैं या 43 हैं, कितनी है टोटल, नीचे कमेंट सेक्शन में लिखिए। उसके अलावा मैक्सिको है, यूके है, इन सब कंट्रीज के पास में ये वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हैं। इन वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स को मैनेज करने के लिए हमारे पास में होती है कमेटी जिसको बोलते हैं वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी। ये कमेटी भी दोस्तों यूनेस्को की है। इस कमेटी की मेन रिस्पॉन्सिबिलिटी, मेन जिम्मेदारी क्या है कि वर्ल्ड हेरिटेज कन्वेंशन को लागू करना, इंप्लीमेंट करना। वर्ल्ड हेरिटेज जो फंड बनाया गया है उसमें जो पैसा आता है इन एरियाज़ की प्रोटेक्शन के लिए उसको सही तरीके से यूज़ करना, है ना। तो ये यहाँ पे हमारा वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी का एक रोल हो जाता है। चलिए अगले न्यूज़ आर्टिकल पर आते हैं। एक और टॉपिक है, एग्जाम के लिए सुपर इंपॉर्टेंट है, बात हो रही है UNRWA के बारे में। कई बार इसको लेकर क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं और अक्सर ये न्यूज़ में कवर भी किया जा रहा है। जैसे हम देख पा रहे हैं इसराइल और गाजा पट्टी के बीच में लगातार युद्ध चल रहा है, उस आधार पर UNRWA चर्चाओं में है। इसकी फुल फॉर्म है United Nations Relief and Works Agency for Palestinian Refugees in the Near East. तो ये पर्टिकुलर बॉडी क्या काम करती है, जो पैलेस्टीनियंस है स्पेशली जो गाज़ा पट्टी में है, आसपास के देशों में है इसराइल के, तो उन लोगों को सपोर्ट करने के लिए, उनके रिलीफ के लिए ये पर्टिकुलर बॉडी काम करती है। तो रिसेंटली यहाँ पर ये खबरों में आया है। खबरों में क्यों आया है? क्योंकि इसराइल ने एक बड़ा स्ट्राइक किया ऐसे स्कूल के ऊपर में जो कि UNRWA का ही था, उसको शेल्टर बना दिया गया था। वहाँ पे कई सारे लोग प्रेजेंट थे, रह रहे थे, उनको सपोर्ट मिल रहा था, बट कई लोगों की जान जा चुकी है, कई लोग घायल हो चुके हैं इस इसराइल की स्ट्राइक में गाज़ा पट्टी के अंदर, जिस वजह से ये UNRWA चर्चाओं में है। तो एग्जाम में अगर हम देखें UNRWA क्या है, ये एक प्रकार की एजेंसी है जो यूनाइटेड नेशन ने बनाई है। ध्यान रखिए, यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के माध्यम से इसको बनाया गया था 1949 में। इसका मेन उद्देश्य क्या है? तो UNRWA का मेन काम है रिलीफ प्रोवाइड करवाना, हेल्थ केयर की फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करवाना, एजुकेशनल सर्विस प्रोवाइड करवाना उन पैलेस्टीनियंस को जिनका घर छूट चुका है, घर से बेघर हो चुके हैं, आसपास के एरियाज़ में रह रहे हैं। क्योंकि 1948 में आपको पता है अरब और इजरायली वॉर हुआ, जहाँ पे अरब कंट्रीज़ इसराइल के साथ में युद्ध करती हैं, जिसमें इसराइल जीत जाता है। उसके बाद कई सारे एरियाज़ को कैप्चर कर लेता है इसराइल और ज़्यादा अपने देश को विस्तार में बढ़ा देता है। तो उसके बाद कई सारे पैलेस्टीनियन जिनका घर वगैरह छूट जाता है, उनके सपोर्ट के लिए UNRWA बनाया गया ताकि इन सभी लोगों को एजुकेशनल सपोर्ट और भी हेल्थ फैसिलिटीज़ वगैरह के सपोर्ट्स वगैरह प्रोवाइड किए जा सकें। नाउ अब बात आती है यहाँ पर हेडक्वार्टर्स की। तो UNRWA का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? देखिए, इस पर्टिकुलर बॉडी ने काम करना शुरू किया 1950 में, 1949 में बना दी गई थी। एग्जैक्टली काम करना ये अगले साल शुरू करता है 1950 में। ओरिजिनली इसका हेडक्वार्टर बेरूत में है। बेरूत बेसिकली लेबनान की यानी पड़ोसी देश की एक कैपिटल है, तो वहाँ पे इसका हेडक्वार्टर था, लेकिन बाद में इसको मूव कर दिया गया और 1996 में फाइनली इसका हेडक्वार्टर गाजा पट्टी के अंदर पहुंचा दिया गया। तो आज दोस्तों गाजा पट्टी में UNRWA का हेडक्वार्टर है। क्योंकि 1947 में अगर आप स्थिति देखेंगे तो ये पर्टिकुलर लैंड जो आज इसराइल कहलाता है वो पैलेस्टीन हुआ करता था। धीरे धीरे करके कई सारी वॉर्स हुई जहाँ पे अरब कंट्रीज इसराइल के साथ में भिड़ी। ज्यूज़ का ये छोटा सा सेटलमेंट होता था और ये ज्यूज़ का टेरिटरी बढ़ती बढ़ती चली गई। इसराइल कई सारे जंगें जीत गया और उन सब जंग को जीतते जीतते यहाँ पर इन्होंने बड़ा एरिया कैप्चर करके अपना पूरा का पूरा एक देश यहाँ पे बसा लिया। आज गाजा पट्टी ये ज़रा सा रह गया है और पैलेस्टीनियन के जो लैंड्स हैं ये थोड़ी बहुत टेरिटरीज ये बीच में रह गई हैं बस। फिर उसके अलावा इसी को अगर आप थोड़ा और एनालाइज करेंगे तो इसराइल के पास में कुछ और देश हैं, जैसे पास में इजिप्ट है, जॉर्डन है, सीरिया है, लेबनान है। तो लेबनान की कैपिटल है बेरूत, वहीं पर पहले UNRWA का हेडक्वार्टर हुआ करता था, बाद में यहाँ पे वो गाजा पट्टी में आ गया। ठीक है, तो जब ये युद्ध हुए, इजिप्ट से भी लड़ चुका है, सीरिया से भी, लेबनान से भी, सबसे यहाँ पर ये वॉर कर चुका है इसराइल।
तो कोई भी यहाँ पर इशू हुआ उसकी वजह से गाजा पट्टी के जो पैलेस्टीनियंस हैं आसपास के देशों में बिखर गए, उनके सपोर्ट के लिए इस पर्टिकुलर बॉडी को यहाँ पे बनाया गया है, इसको ध्यान में रखिएगा। ठीक है, क्लियर हो गया। ये कौन कौन सी सर्विस देती है बॉडी, जैसे मैंने बोला educational support, health care support, और भी कई सारे प्रकार के सोशल सर्विस हो गए, camp infrastructure, improvements, emergency assistance, ये सब के केस में यहाँ पर ये सपोर्ट करता है। ठीक है, क्लियर हो गया। चलिए आगे आते हैं। उसके अलावा फंडिंग कैसे आती है यूएनआरडब्ल्यूए के पास में, क्योंकि इतने सारे लोगों को सपोर्ट करना इतनी आसान बात नहीं है। तो फंडिंग दोस्तों जो यूनाइटेड नेशन की कंट्रीज़ हैं, इसके मेंबर स्टेट्स हैं, वही यहाँ पर अपनी मर्जी से कंट्रीब्यूशन कर देते हैं। उस कंट्रीब्यूशन से जो पैसा इकट्ठा होता है तो वही पैसा यहाँ पर यूज़ किया जाता है। बाकी कुछ फंडिंग इनको यूनाइटेड नेशन का जो बजट आता है हर साल, उस बजट में से भी कुछ फंडिंग यहाँ पर दी जाती है और वो पैसा भी यहाँ पर खर्च किया जाता है इन सभी के सपोर्ट के लिए। और ध्यान रखिए जो यूएनआरडब्ल्यूए बॉडी है, इसके एक चीफ ऑफिसर होते हैं, कमिश्नर जनरल होते हैं, ये वो लीडर्स हैं जो इस यूएन एजेंसी को पूरी तरह से लीड कर रहे होते हैं, इसके मेन लीडर्स होते हैं। नाउ इन लीडर्स को अपॉइंट कौन करता है? इनको अपॉइंट किया जाता है यूनाइटेड नेशन सेक्रेटरी जनरल के माध्यम से, और प्रॉपर तरीके से पूरी एडवाइजरी कमीशन एक अप्रूवल देती है, उसके बाद यहाँ पर इनको लीड किया जाता है। तो ये बॉडी इन दो के माध्यम से लीड की जाती है, इसको भी ध्यान में रखना होगा। चलिए आगे आते हैं एक और रेलिवेंट न्यूज़ आर्टिकल की तरफ। दोस्तों बहुत ही ज़्यादा काम का आर्टिकल है, जीएस पेपर नंबर थ्री एनवायरनमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से बात हो रही है ओनेटिस बोडेटी के बारे में। ये क्या है? एक प्रकार का बीटल है। आपने बीटल का नाम सुना है ना, तो ये बीटल इंसेक्ट आपको नजर आएगा। आज की छठी हम शायद आखिरी खबर है जो काम की भी है। न्यूज़ यहाँ पे रिसेंटली ये आई है कि हाल ही में जो हमारे रिसर्चर्स हैं उन्होंने एक डंग बीटल को आइडेंटिफाई किया है। एक नई सी प्रजाति यहाँ पर पाई गई है, कहाँ पर? मेघालय के अंदर में एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जिसका नाम है नोखाइलेम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, यहीं पर यह बीटल पाया गया। डंग बीटल की स्पीशी है जो ओनेटिस परिवार से बिलोंग करता है। देखने में कैसा लगता है तो दोस्तों इसके पैर वगैरह आप देख पाएंगे तो थोड़ा सा कर्व शेप में इसके पैर आपको नजर आते हैं। इस तरीके से ये बीटल दिखाई पड़ता है। कई बार अच्छे से इसको आप एक बार देख सकते हैं, है ना। उसके अलावा ये जो स्पीशी है जैसे मैंने आपको बताया, ये काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट है दूसरी स्पीशीज़ से। जो डंग बीटल्स होते हैं ये ज़्यादातर वियतनाम के अंदर में और थाईलैंड के अंदर में पाए जाते हैं। तो वियतनाम थाईलैंड में मेन इनका लोकेशन है। लेकिन एनवायरनमेंट के लिए बीटल हमारे लिए काफ़ी ज़रूरी भी साबित हो जाते हैं। जैसे ये जाने जाते हैं अपने एनवायरमेंटल फंक्शन के लिए। कई बार ये सीड डिस्पर्सल जैसी चीज़ों के लिए जाने जाते हैं। सीड डिस्पर्सल मतलब ये बीटल पेड़ पौधों के जो बीज होते हैं उनके शरीर में चिपक जाते हैं, इधर से उधर यहाँ पर ये इन बीजों को पहुँचा देते हैं। एक बीज दूसरी जगह पे जा जाता चले जाता है, फिर वहाँ पे वो जो बीज है उससे पेड़ बन जाता है, पेड़ उग जाता है। तो इस तरीके से कॉन्सेप्ट को हम बोलते हैं सीड डिस्पर्सल।
फिर उसके अलावा न्यूट्रिएंट साइकिल हो गया, पेस्ट कंट्रोल हो गया, कीड़े वगैरह को खा लेगा, है ना। तो इन सब चीज़ों में यहाँ पर हेल्प करता है ये बीटल, तो इसका ये हमारा एनवायरमेंटल सिग्निफिकेंस हो गया। लेकिन बताया जाता है कि इस बीटल को बड़े समय से खतरा भी है, क्योंकि जहाँ पे ये पाया जाता है उस हैबिटेट में लगातार लॉस हो रहा है, उस हैबिटेट को लगातार खतरा पहुंच रहा है, उसके डिस्ट्रक्शन की वजह से, क्लाइमेट चेंज की वजह से सीधा सीधा बीटल्स को भी एक बड़ा खतरा फेस करना पड़ रहा है। तो रिसेंटली यहाँ पर यह बीटल मेघालय के अंदर पाया गया, स्पेशली जो नोंगखाइलम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है वहाँ पर। तो एग्जाम के लिए particular wild life sanctuary important है, ज़रा इसको सुनिएगा दोस्तों। तो पहले हम लोग मेघालय का लोकेशन देख लेते हैं। ये इंडिया का मैप है और ये हमारा साउथ ईस्ट एशियन कंट्री का, sorry south east Asian countries तो नीचे हो गई, ये हमारा नॉर्थ ईस्ट इंडिया का मैप है। यहीं पे दोस्तों आपको देखने को मिल जाता है नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा और बगल में यहाँ पर मेघालय। मेघालय की एक बड़ी बाउंड्री लगती है यहाँ पर असम के साथ में और दूसरी बाउंड्री लगती है बांग्लादेश के साथ में। तो मेघालय की कैपिटल है शिलोंग। यहीं पर ये आपको वाइल्ड लाइफ सेंचुरी देखने को मिलेगी, नोंगखाइलम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। इसी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में ये जो हमारे बीटल्स है, डंक बीटल, वो यहाँ पर पाए गए हैं। और एक बात और ध्यान रखिए दोस्तों, यहाँ पर ये जो पर्टिकुलर रीजन है ना, यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट नदियाँ बहती हैं, जैसे एक है उमट्रियू, दूसरी है उमरन, तीसरी है उमलिंग और चौथी है उमतासोर। ये कुछ छोटी छोटी नदियाँ हैं। इसमें से जो उमट्रियू वाली है सबसे पहली नदी, वो मेन नदी है। बाकी जो दूसरी नदियां हैं वो इसकी सहायक नदियां हैं, यानी उमट्रियू जा रही है, इसमें उमरन, उमलिंग, उमतासोर ये बाकी आके इसमें मिल जाती हैं, तो इसकी ट्राइब्यूटरीज हैं ये। ठीक है दोस्तों, इसको ध्यान रखेंगे। चलिए आगे आते हैं। नाउ नेक्स्ट आर्टिकल के अंदर में पीएम ई ड्राइव स्कीम के बारे में डिस्कशन किया गया है। आइए चलिए जान लेते हैं पीएम ई ड्राइव क्या है। बहुत लगातार काफ़ी सारे न्यूज़ आर्टिकल पब्लिश हुए हैं, बट हमने डिस्कशन अच्छे से किया नहीं था, तो आज जान लेंगे। तो हाल ही में क्या हुआ कि जो हमारी यूनियन कैबिनेट है, इस कैबिनेट को प्रधानमंत्री ने चेयर किया और चेयर करते हुए ये जो स्कीम है पीएम ई ड्राइव स्कीम, इसको लागू करने की बात की। तो पीएम ई ड्राइव की अपने आप में एक फुल फॉर्म है। वो फुल फॉर्म क्या है? PM electric drive revolution in innovative vehicle enhancement. ये पर्टिकुलर इसका फुल फॉर्म है। पीएम ड्राइव स्कीम के तहत 10,900 करोड़ रुपए खर्चे जाएंगे आने वाले दो साल में, ताकि भारत देश के अंदर में हम इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट कर सकें। इसलिए यहाँ पर ये पीएमई ड्राइव को चलाया गया है। इसे यहाँ पर इलेक्ट्रिक व्हीकल्स आप ऐसे याद रख सकते हैं। तो इस पर्टिकुलर स्कीम के अंदर में जैसे मैंने बोला 10,900 करोड़ खर्चेंगे स्टार्टिंग में, जो साढ़े तीन हज़ार करोड़ से ज़्यादा पैसा खर्च जाएगा, जहाँ पे हम इलेक्ट्रिक टू व्हीलर्स जैसी जो चीज़ें होंगी उसको परचेज़ करने पर इंसेंटिव दे रहे होंगे। आप इलेक्ट्रिक व्हीकल यूज़ करेंगे, गवर्नमेंट आपको यहाँ पर इंसेंटिव प्रोवाइड करवाएगी। अब इलेक्ट्रिक थ्री व्हीलर्स हों, चाहे इलेक्ट्रिक एम्बुलेंस हो, इलेक्ट्रिक ट्रक्स हों या दूसरे और भी इलेक्ट्रिक व्हीकल की कैटेगरीज हों, इन सब में गवर्नमेंट यहाँ पे आपको प्रॉपर सपोर्ट करने वाली है। ई वाउचर्स वगैरह आपको यहाँ पर मिलेंगे ताकि आपको प्रॉपर तरीके से इंसेंटिव मिल सके। ई वाउचर आधार कार्ड के बेसिस पे मिलेंगे, जो भी बायर होगा इन इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का जो खरीदेगा, है ना, तो उसको खरीदने के बाद में ये बेनिफिट्स प्रोवाइड करवाए जाएंगे। इसमें दोस्तों हम लोग ई एम्बुलेंस के ऊपर भी फोकस कर रहे हैं। 500 करोड़ रुपए सीधा लगाए जाएंगे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा इलेक्ट्रिक एम्बुलेंस को चलाया जा सके।
वह इलेक्ट्रिक एम्बुलेंस होंगी जो एनवायरनमेंट फ्रेंडली होंगी, बैटरी से चल रही होंगी, तो कोई भी प्रदूषण नहीं होगा, नहीं तो फिर गैस या जो डीजल वगैरह से चलती हैं उससे बहुत ज़्यादा प्रदूषण होता है। फिर ई ट्रक्स को बढ़ावा देने की बात की है। इसी कंपोनेंट में 500 करोड़ रुपए हम खर्चेंगे ताकि ई ट्रक्स को भी ज़्यादा से ज़्यादा डिप्लॉय किया जा सके, जो इलेक्ट्रॉनिक ट्रक्स यहाँ पर होने वाले हैं, है ना, तो वो भी एक इलेक्ट्रिक व्हीकल के तौर पर काम करेंगे। उसके अलावा और जो बचे कुछ पैसे होंगे, 2000 करोड़ रुपए जो बचेंगे, इसका इस्तेमाल होगा पब्लिक चार्जिंग स्टेशंस बनाने में, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है आप इलेक्ट्रिक व्हीकल लोगों को प्रोवाइड करवा रहे हैं, इलेक्ट्रिक व्हीकल देने में लोगों को सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन अगर चार्जिंग स्टेशन नहीं होंगे तो लोगों को परेशानियां होगी। तो जगह जगह पे चार्जिंग स्टेशन बन जाएंगे जहां पे आप आराम से अपनी बैटरी को खुद से चेंज कर पाएंगे और सीधा अपने गाड़ी को लेकर चल सकते हैं। समझ गए? तो ये दोस्तों यहाँ पर पीएम ई ड्राइव स्कीम का कॉन्सेप्ट है। नाउ आई होप आपने बहुत अच्छे से हर एक चीज़ को सुन लिया है। अब चलिए मैं एक एक करके सभी क्वेश्चंस आपको देने वाला हूँ, देखता हूँ कितने कंसंट्रेशन के साथ में आपने लेक्चर को सुना है। तो स्टार्टिंग में पहले क्वेश्चन मिलेंगे, उनको सुनना, अच्छे से आंसर देना, फिर लास्ट में एक साथ सभी क्वेश्चन के आंसर मैं आपको बताऊंगा, उसको चेक करना, देखना और आपका जो भी स्कोर आया है उसको उसको नीचे कमेंट सेक्शन में बताना। तो क्वेश्चन नंबर वन बात करता है, जो इरुला ट्राइब है ये कौन से स्टेट्स में रहती है ये आपने बताना है, कौन से ग्रुप ऑफ स्टेट में रहते हैं। Option number A Tamil Nadu, Kerala, Karnataka, या option number B Andhra Pradesh, Telangana, Karnataka, या option number C Gujarat, Maharashtra, Madhya Pradesh, या option number D Assam, Bihar, West Bengal. बताइए इसका सही उत्तर क्या होना चाहिए। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन बात करता है गल्फ ऑफ मैक्सिको के बारे में, बहुत अच्छे से पढ़ाया है आपको। गल्फ ऑफ मैक्सिको के रेफरेंस में आपके पास में दो स्टेटमेंट्स हैं, फिर से बताना है दोनों में से कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला, गल्फ ऑफ मैक्सिको एक छोटा सा समुद्र का टुकड़ा है जो हमारे अटलांटिक ओशन का ही है। दूसरा, गल्फ ऑफ मैक्सिको के आसपास अमेरिका है, कैरेबियन आइलैंड्स हैं, मैक्सिको है और क्यूबा है। तो बताइए दोनों में से कौन कौन सा स्टेटमेंट सही है। ऑप्शन नंबर ए केवल एक, बी दूसरा है, सी दोनों सही है, या फिर डी दोनों के दोनों गलत हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अगले क्वेश्चन में UNRWA के बारे में बात हो रही है, that is United Nations Relief and Works Agency for Palestinian Refugees in the Near East. इसको लेकर फिर से आपके पास में दो स्टेटमेंट्स हैं, बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट बोलता है कि U N R D sorry U N R W A जो है यूनाइटेड नेशन की ही एक इंपॉर्टेंट एजेंसी है, जिसका मेन काम क्या है, पैलेस्टीनियंस को सपोर्ट प्रोवाइड करवाना, स्पेशली वो लोग जिन्होंने अपना घर वगैरह खो दिया है अरब इजरायली वॉर के दौरान। दूसरा स्टेटमेंट बोलता है कि जो UNRWA है ये इसको जो फंडिंग वगैरह मिलती है वहाँ वो प्राइवेट इंडिविजुअल्स करते हैं, प्लस जो एनजीओज वगैरह होते हैं वो यहाँ पर ये फंड्स प्रोवाइड करवाते हैं। तो बताइए दोनों में से कौन सा स्टेटमेंट सही है, क्या पढ़ाया था आपको? Option number A one only, B two only, C दोनों सही है, या फिर डी दोनों के दोनों गलत हैं। नाउ नेक्स्ट और एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन बात यहाँ पर हो रही है कि जो ओनेटिस बोर्डाटी है, ओनेटिस बोर्डाटी हाल ही में न्यूज़ में देखने को मिला है, ये क्या है? ऑप्शन नंबर ए क्या ये चिड़िया है, बी क्या ये गैको है, या सी क्या ये स्पाइडर है, या फिर डी क्या ये डंग बीटल है। तो इसका सही उत्तर क्या होना चाहिए? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है ये।
नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन बात करता है रंगीन मछली ऐप के बारे में। तो इस पर्टिकुलर एप्लीकेशन को लेकर फिर से आपको दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट बोलता है कि जो रंगीन मछली ऐप है ये आपको एक मल्टीलिंगुअल इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करवाता है, स्पेशली मछलियों की प्रजातियों को देखते हुए। और ये जो भाषा मतलब मछलियों की प्रजाति के जो डेटा है वो आपको आठ इंडियन लैंग्वेजेस में प्रोवाइड करवाया जाता है इस एप्लीकेशन में। दूसरा स्टेटमेंट बोलता है कि ये जो पर्टिकुलर एप्लीकेशन है इसको डेवलप किया गया है Indian Council of Agricultural Research and Central Institute of Fresh Water Aquaculture के साथ में। तो इन दोनों बॉडीज ने मिलकर इसको डेवलप किया। तो बताइए दोनों में से कौन सा स्टेटमेंट सही है? Option A one only, B two only, C दोनों सही है या फिर डी दोनों के दोनों गलत हैं। तो दोस्तों ये थे हमारे सभी क्वेश्चंस। आई होप आप लोगों ने सभी क्वेश्चंस को बिल्कुल सही सही अटेम्प्ट किया होगा। नहीं अटेम्प्ट कर पाए हैं, अभी मैं आपको वैसे एक साथ सभी क्वेश्चन के आंसर बता रहा हूँ, उसको चेक कीजिए और जो स्कोर आया है उसको नीचे कमेंट सेक्शन में लिखना है, ज़रूर लिखना है दोस्तों, एक स्ट्रिक्ट इंस्ट्रक्शन है, क्योंकि आप क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं करेंगे तो मैं क्वेश्चन लगाना बंद कर दूंगा, क्योंकि क्वेश्चन लगाने में टाइम लगता है। आप हेल्प कर सकते हैं, आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा क्वेश्चन को सॉल्व करने में, है ना। तो आप सॉल्व कर रहे हैं तो प्लीज़ नीचे कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर से कीजिएगा। तो यहाँ पे लास्ट वाले क्वेश्चन से शुरू करते हैं। बात हो रही थी रंगीन मछली ऐप को लेकर कि बताइए दो स्टेटमेंट है कौन सा सही है। तो क्या ये कोई ऐसा पर्टिकुलर एप्लीकेशन है जहाँ पे आठ इंडियन भाषाओं में फ़िश की सभी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवाई जाती है? जी सही बात है। दूसरा भी स्टेटमेंट सही है, इसको आईसीआर और C S C I F N ने मिलकर यहाँ पे इसको डेवलप किया है। तो option number C both one and two is the correct answer. फिर आपसे पूछा गया ओनिटिस बोर्डटी हाल ही में न्यूज़ में ये क्या है? तो दोस्तों यहाँ पर ये क्या है, एक डंग बीटल है, अभी हम लोगों ने इसके बारे में पढ़ा जो कि मेघालय के अंदर में। अच्छा ये बताओ मेघालय में वो कौन सी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है जहां पर ये डंग बीटल पाया गया है? फटाफट नीचे कमेंट सेक्शन में लिखो, देखें कितना याद है, यहीं से पता चलेगा आपकी मेमोरी की किस लेवल पर आप यहाँ पर चीज़ों को सुन रहे हैं। और बिना पीछे करे देखना, बिना पीछे करे बिना पीछे गए यहाँ पे याद करने की कोशिश करना। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे बात करता है जो हमारा यू एन आर डब्ल्यू है, इसको लेकर दो स्टेटमेंट है, कौन सा सही है? तो यहाँ पे दोस्तों पहला स्टेटमेंट बोलता है कि ये यूएन की एक सब्सिडरी एजेंसी है जिसका काम है पैलेस्टीनियंस को सपोर्ट करना, जी सही बात है। दूसरा अगर आप देख पाएंगे तो इस बॉडी को प्रॉपर तरीके से फंडिंग प्रोवाइड करवाई गई है प्राइवेट इंडिविजुअल और एनजीओ के माध्यम से नहीं। इसको यूनाइटेड नेशन से ही फंडिंग मिलती है, यूनाइटेड नेशन के जो मेंबर्स हैं वही यहाँ पर अपने हिसाब से थोड़ा कंट्रीब्यूशन कर देते हैं, उससे फंडिंग मिल जाती है, और यूएन का जो बजट होता है उससे फंडिंग मिल जाती है। तो एनजीओ और प्राइवेट इंडिविजुअल की तो कहीं बात ही हमने नहीं की, तो सेकंड वाला गलत है, पहला वाला सही है। Option number A one only is the correct answer. फिर आपसे पूछा गया गल्फ ऑफ मैक्सिको के बारे में, तो क्या अटलांटिक ओशन का ही एक छोटा सा हिस्सा है? जी सही बात है, पढ़ाया था ना गल्फ ऑफ मैक्सिको, पानी इधर कैरेबियन सी से होता हुआ गल्फ ऑफ मैक्सिको से निकलता हुआ फिर स्टेट ऑफ फ्लोरिडा से बाहर निकल के अटलांटिक ओशन में चले जाता है, है ना, अभी तो मैप देखा था। तो पहला स्टेटमेंट सही है। दूसरा USA, Caribbean island, Mexico, Cuba, हाँ ये सभी रीजन इसके आसपास हैं, तो that is why option number C both one and two is the correct answer. फिर आपसे पूछा गया यहाँ पे जो इरुला ट्राइबल कम्युनिटी है ये स्पेशली कौन से ग्रुप ऑफ स्टेट्स के अंदर में रहते हैं?
तो इसका सही उत्तर है दोस्तों option number A, Tamil Nadu, Kerala, Karnataka. ये तीनों वो राज्य हैं, मैंने स्पेशली फोकस भी किया था सदर्न इंडिया के तीन स्टेट्स है जहां पर ये इरुला ट्राइब की कम्युनिटी जो है आज के समय पर वो रहती हैं, ठीक है। और स्पेशली इनको स्नेक कैचर्स भी बोला जाता है और एंटी विनोम के अंदर में काफ़ी बड़ी हेल्प ये हमारी प्रोवाइड करवाती हैं। तो दोस्तों ये था हमारा आज का सेशन। आई होप आपको मज़ा आया होगा। अपना फीडबैक वगैरह नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से लिखिएगा। मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। अगले वीडियो मतलब कल सुबह मिलेंगे आपसे साढ़े सात से आठ बजे के बीच में, रेडी रहना। तो डेली बेसिस पे एक बार सुबह हमारी मुलाकात होगी साढ़े सात से आठ के बीच में और एक बार शाम में एग्जैक्टली साढ़े आठ बजे के आसपास मुलाकात होगी, ठीक है, डेली बेसिस पे। तो तैयार रहिए आपके करंट अफेयर के प्रिपरेशन को स्ट्रॉन्ग करने के लिए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।